Hello students, welcome to RM ENGLISH CLASSES. RM ENGLISH CLASSES में आप सभी का स्वागत है। आइए आज हम क्लास ट्वेल्थ यूपी बोर्ड की बारहवीं बारहवीं क्लास के नौवीं कविता को अध्ययन करते हैं। नौवीं पोएम है Stopping By Woods On A Snowy Evening, जिसका हिंदी अर्थ है एक बर्फीली शाम को जंगल के पास रुकना। देखिए स्टॉपिंग मतलब होता है रुकना, एक जीरंड है। बाई माने होगा पास भी होता है, पास होगा, वुड्स माने जंगल होगा, फॉरेस्ट। वुड में जब यस जुड़ जाता है तो उसका अर्थ फॉरेस्ट हो जाता है। और आने स्नो, स्नोइंग माने स्नो माने बर्फ, स्नो माने बर्फीली, इवनिंग में एक बर्फीली शाम को, अनमिस को हो गया, एक बर्फीली शाम को जंगल के पास रुकना। तो इसके कवि हैं Robert Frost, जो कि अमेरिकन, अमेरिकन के कवि हैं, अमेरिका के कवि हैं। और 1874 में इनका जन्म हुआ था, उन्नीस में इनकी मृत्यु हुई थी। ठीक है, 1874 में इनका बर्थ हुआ था, 1963 में इनकी डेथ हुई थी। तो इस कविता में ये क्या बताएँ, संक्षेप में आपको स्टोरी बता देना है। देखिए Robert Frost हैं, तो इस कविता में ये बताए हैं कि Stopping By Woods में आने स्नोई इवनिंग में कि प्राकृतिक थोड़ा सौंदर्य का वर्णन किए हैं कि कि एक घुड़सवार के माध्यम से अपनी बात को बताते हैं कि एक शाम को एक घुड़सवार था, वो जा रहा था। क्लियर? तो फर्स्ट पर्सन में कभी बताए हैं, आई का यूज किए हैं उसके लिए। तो कह रहे हैं कि घुड़सवार जा रहा था तो, तो कभी ही अपने आप को घुड़सवार मान लिए हैं, तो घुड़सवार की बात को उसके माध्यम से बता रहे हैं, ठीक ना। तो कभी कह रहे हैं कि घोड़े से जा रहे थे तो वहाँ पर एक जंगल था, रास्ता में एक जंगल बहुत प्यारा सा था, सुंदर था, तो प्राकृतिक प्राकृतिक सौंदर्य से भरा हुआ था। तो वो घुड़सवार जो है उस प्राकृतिक सौंदर्य को निहारने के लिए, देखने के लिए क्या किया, रुका। क्लियर? फिर उसके साथ उसका घोड़ा भी था, तो घोड़ा विचित्र सा महसूस कर रहा है। पहले तो वो सोचा घुड़सवार की यहाँ तो रुका हूँ, जंगल का मालिक का तो घर गांव में ही है, लेकिन वो मुझे देख नहीं पाएगा कि मैं यहाँ रुका हूँ, उसके जंगल की सुंदरता को निहार रहा हूँ। फिर आ, लेकिन घोड़ा विचित्र महसूस कर रहा है, यहाँ क्यों रुक गए, फार्म हाउस के पास क्यों नहीं रुके। फार्म हाउस मतलब खेत पर बना हुआ घर, तो वहाँ कोई घर भी नहीं था, रुक गए, विचित्र महसूस कर रहा है। और बर्ष बर्ष की सबसे अंधेरी शाम है। क्लियर? तो अब वो अपने घंटी को बजाता घोड़ा, यह यह इंडिकेट करने के लिए कि कहीं कोई गलती तो नहीं हुई, गलती से तो नहीं रुक गए हैं। फिर लेखक को यानी कि अपने कर याद आ जाती है घुड़सवार को कि हाँ, मुझे जो है यहाँ रुकने से पहले जो है, या इससे पहले कि मैं यहाँ रुक कर सोऊं, आराम करूँ, मुझे मीलों तक जाना है और मैं वादा भी किया हूँ, बहुत से वादे मुझे मैं पूरा किया हूँ, उसको भी मुझको पूरा करना है। जैसे वादा क्या किया, अपने घर वालों से समय से पहुँचने का वादा किया, क्या किया वादा स्पष्ट नहीं लिखा गया है पोएम में, बताया नहीं है, लेकिन है कि वादा किया है, उसको पूरा करना है। और जीवन से पहले, इससे पहले कि मौत आ जाए, बहुत से ड्यूटी उसको कर्तव्य जो है पूरे करने हैं। यह मतलब इस कविता का क्लियर मेन पॉइंट है, ठीक। तो चलिए देख लेते हैं कविता लाइन वाइज लाइन, बहुत अच्छी कविता है, इससे एक्सप्लेनेशन भी बहुत ज़्यादा आता है, जिसमें से लास्ट स्टैंजा मोस्ट इंपॉर्टेंट होगा और इस शुरुआत वाले में भी आ सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं एक एक लाइन का डिटेल में स्टडी कर लेते हैं। पहली लाइन है whose woods these are, whose woods माने, हुज माने किसके या जिसके, वुड्स माने जंगल, these are माने ये है, ये जंगल जिसके हैं। I think I know, मैं सोचता हूँ कि मैं उसे क्या कर रहा हूँ, जानता हूँ। क्लियर, ये जंगल जिसके हैं मैं सोचता हूँ कि मैं उसे जानता हूँ। His horse is, sorry, his house is in the village, though, though means होता है यद्यप, तो पहले यद्यप कर लिया जाएगा। यद्यप उसका घर गांव में है, his house is in the village, उसका घर गांव में है, इन the village, हाँ गांव में, दो माने यद्यप उसका घर गांव में ही है। तो वो घुड़सवार जो वहाँ रुका है वो कह रहा है कि ये जंगल जिसके हैं मैं सोचता हूँ कि मैं उसे जानता हूँ, यद्यप उसका घर कहाँ है, गांव में ही है। He will not see me, फिर भी वह मुझे नहीं देख पाएगा। स्टॉपिंग here, कि मैं यहाँ पर स्टॉपिंग माने रुका हुआ हूँ। टू वॉच his woods, और उसके जंगल को वॉच माने देख रहा हूँ, देख रहा हूँ मतलब उसकी जंगल की सुंदरता को निहार रहा हूँ। Clear. Fill up with snow, जो बर्फ से भरा पड़ा है, फिल माने भरना, जो बर्फ से भरा पड़ा है मतलब जंगल बर्फ से भरा पड़ा है, मतलब जंगल में से उस समय कोहरा पड़ रहा है, टप टप करके चू रहा है। क्लियर, तो वही चीज। My little horse, मेरा छोटा सा घोड़ा, मस्ट थिंक माने अवश्य सोचता होगा, इट माने इसे, क्वियर माने स्ट्रेंज, विचित्र, अजीब, मेरा छोटा सा घोड़ा इसे अजीब सा सोचता होगा, अजीब सा मतलब यहाँ क्यों रुक गए, इस बात को अजीब सा सोचता होगा। मेरा छोटा सा घोड़ा इस, इसे विचित्र सा सोचता होगा, अवश्य, मस्ट मतलब अवश्य, अवश्य इसे विचित्र सोचता होगा। To stop without a farm house near, कि मैं टू स्टॉप माने रुक गया, विदाउट ए फार्म हाउस बिना किसी फार्म हाउस के, नियर माने पास, मैं बिना किसी फार्म हाउस के पास क्यों रुक गया, मतलब यहाँ रुक गया, यहाँ पास में कोई फार्म हाउस भी नहीं है, इस बात को सोचकर वह विचित्र सा महसूस करता होगा कि मैं बिना किसी फार्म हाउस के पास क्यों रुक गया। Between the woods and frozen lake, between the woods माने जंगलों के बीच, एंड फ्रोजन लेक माने होता है जमी हुई झील, जंगल और जमी हुई झील के बीच में क्यों रुक गया। क्लियर, तो जमी हुई झील का मतलब वही बर्फ जमी है, ऐसी झील है, ठीक ना, वहां भी बर्फ बहुत पड़ रही है। The darkest evening of the year, यह वर्ष की डार्केस्ट माने सबसे अंधेरी, इवनिंग माने शाम, वर्ष की यह सबसे अंधेरी शाम भी है जिस शाम को रुके हैं, सबसे अंधेरी शाम जैसे अमावस्या वगैरह होता है। क्लियर, बहुत ज़्यादा उस रात को जो है अंधेरा होता है। क्लियर, तो यह कह रहे हैं कि वर्ष की यह सबसे अंधेरी शाम है। He gives his harness well shake, वह अपने हार्नेस माने होता है लगाम, वेल्स माने घंटी, सेक माने होता है हिलाना। क्लियर, सेक माने हिलाना, जैसे बॉटल लेते हैं दवा के तो उस पर लिखा रहता है shake the bottle well before use, दवा यूज करने से पहले बॉटल को अच्छे से हिला लो। क्लियर, तो सेक मीन्स क्या होगा, हिलाना।
तो वह अपने लगाम में लगी घंटी को क्या करता है? हिलाता है। चलिए नेक्स्ट पेज पर देखते हैं। टू आस्क पूछने के लिए, कह रहे हैं कि घोड़ा लगाम में लगी घंटी को क्या करता है? हिलाता है। टू आस्क यह पूछने के लिए, if there is some mistake, if माने की क्या, if there is some mistake, some means any, कोई मिस्टेक माने गलती, एरर, कि क्या कोई गलती हो गई है। घोड़ा अपने लगाम में लगी घंटी को हिलाता है इसलिए कि क्या उससे या उसके मालिक से कोई गलती हो गई है। द ओनली अदर साउंड, एकमात्र, ओनली मीन्स एकमात्र, अदर साउंड दूसरी आवाज, इज साउंड मतलब sound is, the sweep, sweep माने होता है बहना, flow, the of easy wind, easy wind मतलब लाइट विंड, हल्का हवा, सरल हवा मतलब वही हल्का हवा। एकमात्र दूसरी आवाज जो है वह है हल्की हवा के बहने की है। And the downy flake, downy flake मतलब होता है बर्फ के मुलायम टुकड़े, soft pieces of snow, clear. तो एकमात्र करें कि दूसरी आवाज जो है वह हल्के हवा बहने की है और बर्फ के मुलायम टुकड़ों की है। तीनों आवाज है वहां पर, एक घंटी के बजने की है, हल्का हवा बहने की जैसे सांस करके बहती है वो है, और बर्फ का मुलायम टुकड़े की है, मतलब जो ओस वही पड़ रहा है, बर्फ गिर रही है उसकी है। अब देखिए लास्ट स्टैंड आ गया, most important for board examination, हर साल आता है, चलिए देख लेते हैं। द वुड्स आर लवली, कह रहे कि जंगल प्यारे हैं, लवली मीन्स ब्यूटीफुल, सुंदर या प्यारा, जंगल प्यारा है, सुंदर है। डार्क एंड डीप, डार्क माने होता है अंधकारमय, अंध-, अंधकारमय, डीप माने क्या होता है, डीप मीन्स गहरा, गहरा का मतलब वही घना, क्लियर, जैसे गहरा अंधकार है तो मतलब घना, तो डार्क एंड डीप का दोनों का मतलब घना ही होगा, क्लियर। तो जंगल एकदम प्यारा है यानी सुंदर है और घना है, घना का मतलब से नज़दीक नज़दीक पेड़ हैं तो वो घना होता है। But I have promises to keep, लेकिन मुझे वादे पूरे करने हैं। प्रॉमिस माने वादा, कीप माने होता पूरा करना, परफॉर्म करना, लेकिन मुझे वादे पूरे करने हैं। अब क्या वादे हैं, लेखक इसको स्पष्ट, कभी स्पष्ट इसको नहीं लिखा है, क्लियर इतना है, वादे पूरे करने हैं। And miles to go before I sleep, और मुझे मीलों तक जाना है, माइल्स मतलब मीलों तक गो जाना है, बिफोर आई स्लीप इससे पहले कि मैं सोऊं, मतलब मुझे सोने से पहले वहां पर मीलों तक जाना है। And miles to go before I sleep, और मरने से पहले बहुत से कर्तव्य पूरे करने हैं। अब नीचे जो माइल्स मतलब क्या है, मतलब माइल्स टू गो माने बहुत से कर्तव्य पूरे करने हैं, और स्लीप माने सोना, सोना मतलब हमेशा हमेशा के लिए सोना यानी मर जाना, डाई, क्लियर। और मरने से पहले बहुत से कर्तव्य पूरे करने हैं, क्लियर। सोने से पहले मीलों तक जाना है और मरने से पहले बहुत से कर्तव्य पूरे करने हैं। देखिए होता क्या है, कभी जो है स्टैंजा लिखना चाहता था तो एक लाइन कम पड़ रही थी, क्लियर, उसको अपनी रचना पूरा करना था तो बड़ी चतुराई से लेखक वही लाइन रिपीट कर दिया और उसका अर्थ अलग ले लिया, क्लियर, और लाइन बहुत फेमस हो गई है, प्रोवर्बियल लाइन हो गई, क्लियर।
कि मरने से, सोने से पहले मीलों तक जाना है, मरने से पहले बहुत से कर्तव्य पूरे करने हैं। इस तरह से कविता समझ में आ गया होगा। आई होप आपको समझ में पूरा आ गया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, घंटे को दबा दीजिए ताकि आपको समय से नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि अगली कविता भी आपको एक बची है जो उसको भी हम इसको अपलोड कर देंगे। फिर उसके बाद महत्वपूर्ण एक्सप्लेनेशन पर भी हम चर्चा करेंगे, तरीका बताएंगे एक्सप्लेनेशन लिखने का, सब कुछ मतलब आपको बोर्ड परीक्षा से पहले पूरी तैयारी करवा दी जाएगी। तो इसलिए बने रहें मेरे साथ, शेयर करते रहें, सब्सक्राइब करते रहें, और कैसा लगा वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताइए हमको। Thanks for watching this video.